अल्ला आपर रहमत फर्माएं तो इसके इंगलिश क्या होगी अल्ला ब्लास यू ओ अल्ला सेवास फ्रॉम देश्मेंट ऑफ हैल ए अल्ला हमें जहन्नम की सजा से महफूज रख ओ अल्ला प्रोटेक्ट अस फ्रॉम इवल आए ए अल्ला हमें बुरी नजर से बचा और में यू लिव लॉंग अल्ला आपकी उम्र लंबी करें विव लॉंग विए प्रॉग्रेस बाइली अन्बाउंस दिन दुगनी राज चुगनी त्रकी करो आप काम्याब हो तो इंगलीश में हम इसको कहेंगे में यू सक्सीड और हैवा सेफ जर्नी तुम्हारा सफर अच स्वाम अता फरमये में अल्ला ग्रांट यू अहल्थी बैवी अल्ला आपको सेहत मन बचा दे मैं अल्ला ग्रांट यू और हैल्थी बेवी ओ अल्ला हव में बढ़ए अबड़ लॉद्ट्स अल्ला मुझे बूही आदाः चौर्णे में मदद कर अव अल्ला ग्रप्मी May Allah poor patience upon you, May Allah Poor Patience upon you May Allah Help you in this distress, मुश्किल की इस घड़ी में अलाप की मदद परमाए, May Allah Help you in this distress, May Allah Heal You, Allah आपको सहत दे, May Allah Heal You, stay happy ठीक है stay happy get well soon आप जल्द सहत्याब हो जाएं get well soon wish you all the best कम या भी आपके कदम चुमें wish you all the best आपको शादी की बहुत-बहुत मुबारक बाद यह शादी की मुबारक बाद देने के लिए यह थोड़ा सा एक अलग सा sentence है so congratulations on tying the knot so congratulations on tying the knot किस्मत आपका साथ दे good luck oh Allah forgive the entire muslim umma एला तमाम उमति मसलमा को बख्ष दे एल्ला हमें सीधा रास्ता दिखा oh Allah show us the right path oh Allah increase me in knowledge या ला मेरे इल्में इजाफा फर्मा oh Allah increase me in knowledge may Allah protect you and your family Allah आपकी और आपकी फैमिली की हिफाज़त फर्माएं may Allah protect you and your family oh Allah protect us from lying जूट बोलने से and arrogance तकबर गुरूर एला हमें गुर्बद और कर्दों से बचा oh Allah protect us from poverty and deaths Allah हमें जूट और तकबर से बचा